नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। दोस्तों ये वीडियो मैं लेकर आई हूँ class12 के PAINTING सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए और इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं आपका चैप्टर नंबर 12 के QuestionsAndAnswers को। दोस्तों यहाँ पर ये जो, अ, फाइन आर्ट लिखा है तो मैं थोड़ा सा यहाँ पे करेक्शन करूँगी कि FINE ARTS होता है। तो चैप्टर नंबर 12 हम पढ़ने वाले हैं, समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के छापा चित्र। तो प्रश्न नंबर फर्स्ट है आपका, छापा चित्र से क्या तात्पर्य है, इसके माध्यम व मुद्रण की विधि का वर्णन कीजिए। तो छापा है क्या? तो छापा चित्रकला का नवीन विकसित रूप है जो रेखाओं पर आधारित होता है। ये रेखाएं किसी मजबूत चिकनी सतह जैसे कि लकड़ी, धातु, कठोर कागज या अन्य पदार्थ से मिलकर बनी होती हैं, पर मन चाहे आकार व रूप में उकेरी जाती हैं। फिर छाप बनाने वाली विधि से कागज, कपड़ा तथा अन्य किसी सतह पर उसकी छाप लेकर छापा चित्र तैयार किया जाता है। छापा चित्रकला के माध्यम क्या हैं? तो सबसे पहला तो है लकड़ी बेटा, वुड कट, जिसको हम वुड कट बोल देते हैं। तो छापा चित्रण में सर्वप्रथम लकड़ी का उपयोग किया गया था। लकड़ी से ब्लॉक बनाने के पश्चात जो चित्रांकन किया गया उसे वुड कट छापा कला कहा गया। सेकंड है बेटा लिथोग्राफी। लिथोग्राफी क्या होता है? पत्थर पर छापा प्राप्त करने के लिए किया गया कलात्मक कार्य लिथोग्राफी कहलाता है। थर्ड है आपका लिनोलियम। मोटी रबड़ की शीट को काटकर छापा बनाने के लिए तैयार किया जाने वाला जाल लिनोकट के नाम से जाना जाता है। इसके अतिरिक्त कुछ और तकनीक है जैसे ऑफसेट PAINTING हो गई, सिल्क स्क्रीन PAINTING हो गई, ये छापा कला की नवीनतम विधाएं हैं। अब आपसे पूछा गया है कि मुद्रण की विधियां बताइए। तो मुद्रण की दो विधियां होती हैं, इंटेग्लियो और इंग्रेविंग। इंटेग्लियो क्या होता है? इसके अंतर्गत उभरी हुई सतह का प्रिंट लिया जाता है, जैसे कि हमारे स्कूलों में या स्कूल के बाहर प्रयोग होने वाली स्टैम्प, ठीक है। और दूसरा है इंग्रेविंग। इंग्रेविंग क्या होता है बेटा? इसके अंदर गहरी सतह का प्रिंट लिया जाता है, जिससे उभरी हुई सतह का प्रिंट लेंगे इंटेग्लियो और गहरी सतह का प्रिंट लेंगे इंग्रेविंग। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। दीवारों से सरोकार नामक छाया चित्र के रचनात्मक संयोजन का वर्णन आपको करना है। तो दीवारों से सरोकार छापा चित्र के कलाकार का नाम अनुपम सूद है। अनुपम सूद जी ने इसको 1982 ईस्वी में लिथोग्राफी विधि और फोटोग्राफिक प्रतिबिंब के मिश्रण से बनाया है। इस चित्र में एक महिला को विधवा के परंपरागत सफ़ेद लिबास में करुण मुद्रा में बैठे हुए दिखाया गया है। उसके आगे मृत पति का शरीर का केवल पैरों वाला भाग दिखाया गया है तथा पीछे की ईंटों वाली दीवार पर सफ़ेद रंग से जीवंत क्रियाओं के चित्र बने हैं, जो उसे याद दिलाते हैं कि एक समय था जब वह भी इन क्रियाओं का हिस्सा होती थी। उसके चेहरे को काले रंग से दिखाया गया है जो उसके अस्तित्वहीन होने को दर्शाता है। अतः सामाजिक रूप से वह, वह अब अपने पति की तरह मृत समान ही है। इस चित्र में कलाकार ने उस सच्चाई को उजागर किया है जो एक स्त्री के जीवन की विडंबना है।
बेटा आपका क्वेश्चन नंबर तीन पूछा गया है, देवी नामक छापा चित्र में कलाकार की सोच का वर्णन करना है। तो कलाकार ने क्या सोचकर देवी चित्र को बनाया? तो देवी नामक छापा चित्र के चित्रकार का नाम ज्योतिंद्र मानशंकर भट्ट है। इन्होंने इस चित्र को उन्नीस सौ पैंसठ सत्तर ईस्वी के मध्य बनाया, धातु निस्तारण विधि से बनाया और पीतल की सतह पर बनाया। इस चित्र में उन्होंने कुंडली जागृत करने अर्थात अलौकिक आनंद प्राप्त करने की ओर अग्रसर उस मानवीय प्रक्रिया को दर्शाया है जिसका वर्णन हिंदू धर्मशास्त्रों में व तांत्रिक विद्या के अंतर्गत किया जाता है। ज्योति भट्ट का मानना है कि मानव शरीर में विद्यमान तंत्रिका तंत्र है जो मेरुदंड के विभिन्न भागों में विद्यमान ऊर्जा के विभिन्न स्रोतों की व्याख्या करता है। इस चित्र में नाभि के पास स्त्रियोचित्र शक्तियां तथा हृदय के पास पुरुषोचित्र शक्तियों का वास होता है। मनुष्य अपने जप तप योग क्रिया क्रियाओं से इन कुंडलिनी रूपी शक्ति को जागृत करके तंत्रिका तंत्र के सहारे मस्तिष्क की ओर अग्रसर करने का प्रयास करता है। कुंडलिनी जागृत होने पर दुर्गा स्वरूप महाशक्ति के दर्शन होते हैं। यह शक्ति स्त्री हो पुरुष हो दोनों में बिना किसी भेदभाव के दिव्य ऊर्जा का संचार करती है और इस पूरी थ्योरी को इस चित्र के माध्यम से दर्शाया है ज्योति भट्ट ने। चौथा क्वेश्चन है, बच्चे नामक छापा चित्र में चित्रकार के भावनात्मक पहलू पर प्रकाश डालिए। तो बच्चे नामक छापा चित्र के कलाकार का नाम सोमनाथ होर है। सोमनाथ होर ने अपनी कलाकृतियों में बंगाल के भयंकर अकाल को, भारत पाकिस्तान युद्ध को, गरीबी को, भुखमरी को, इसी तरह के विषयों को चित्रित किया है। इस रचना में यानी कि बच्चे नाम की जो उनकी रचना है उसमें भी उन्होंने भुखमरी, कुपोषण, शोषण के शिकार एक गरीब परिवार के संघर्षों को और वेदना को प्रदर्शित किया है। इस चित्र में तीन दुर्बल बच्चे उनकी माँ को दिखाया गया है। बच्चों के विकृत चेहरे, विकृत मतलब बिगड़े हुए चेहरे, कमजोर शरीर से झांकती पसलियां व कुपोषित शरीर, सूखी हुई आंखें उनकी दीनहीन दशा को व्यक्त कर रही हैं। उनकी माँ जो स्वयं दीनहीन व कुपोषित है, अपने बच्चों के कंधे पर हाथ रखकर उन्हें ढस बताने का प्रयास कर रही है। एक लड़की उनकी ओर संभवतः दया भाव से देख रही है। चित्र को समतल सतह को सफेद काले भाग, सफेद भाग को काली रेखा से दिखाया गया है। नेक्स्ट है आपका आदमी औरत और वृक्ष पर संक्षिप्त नोट लिखिए। तो आदमी औरत और वृक्ष छापा चित्र के कलाकार का नाम के लक्ष्मा गौड़ है। इस चित्र को उन्होंने 1980 और 90 के बीच बनाया। मोव पेपर पर एचिंग और एक्वाटिंट विधि से बनाया। उनके द्वारा बनाए गए छापा चित्रों में ये वाला चित्र सर्वश्रेष्ठ है। उन्होंने विभिन्न रंगों के संयोजन से वृक्षों को, उनकी डालियों के पत्तों को चित्रित किया है। एक वृक्ष के नीचे उन्होंने एक सुसज्जित महिला को साड़ी ब्लाउज पहने दिखाया है। उसके बाल जूड़े की शक्ल में पीछे की ओर बंधे हुए हैं तथा दोनों हाथ आगे की ओर एक दूसरे के ऊपर रखे हुए हैं। पास ही तीन वृक्षों के नीचे एक युवा पुरुष बैठा हुआ है। दोनों एक दूसरे को हसरत भरी नजरों से देख रहे हैं, जो कि स्त्री पुरुष के बीच स्वाभाविक आकर्षण का प्रदर्शन है।
तो ठीक है बेटा, ये था आपका चैप्टर नंबर ट्वेल्व का solution. कुछ बच्चों की बुक में चैप्टर नंबर तेरह करके दिया हुआ है, तो आप solution किस हिसाब से देखेंगे कि ये छापाकारों का चित्र है, है ना, समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के छापा चित्र यानी कि printmakerArtist और उनकी रचनाओं पर आधारित ये चैप्टर है। ठीक है, तो आशा करती हूँ बेटा आपको मेरी वीडियो से ज़रूर मदद मिलती होगी। तो बेटा प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक और शेयर भी करें, जिससे कि और बच्चे भी मेरी वीडियोस देख पाएँ।